अस्सलाम वालेकुम welcome to my kitchen. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ नगेट्स की रेसिपी। हम घर में नगेट्स बनाएंगे और ये बहुत ज़बरदस्त और लजीज से नगेट्स बनेंगे घर की चीज़ों से। चलें आए रेसिपी की तरफ चलते हैं। ये मैंने ले लिया है चिकन चेस्ट का पीस। ये होगा यानी पाव से थोड़ा ऊपर तीन सौ, साढ़े तीन सौ ग्राम और इसको मैं काट लूँगी। इसको हम क्यूब साइज़ में काट के साइड पे रख लेंगे और इसमें हम ऐड करेंगे अब ब्रेड। और ब्रेड मैंने ले ली है तीन, मेरे पास ज़रा छोटे साइज़ की थी। अगर आपके पास बड़ी ब्रेड है तो आप दो ब्रेड ले लें। इसको भी हम काट के डालेंगे चॉपर में और हम बनाएंगे इसके ब्रेड क्रम्स। और ब्रेड क्रम्स के लिए आपने ना इसको चॉपर में अच्छी तरह चला लेना है। आपकी जो ब्रेड है वो बिल्कुल जो है बारीक होनी चाहिए। ये देखें, चेक करें कि ये किस तरह की है, बिल्कुल बारीक है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे चिकन। और चिकन जो है आपने ना बस ये मेक श्योर कर लेना है कि इसमें हड्डी ना हो, ठीक है। इसमें मैंने two cloves, two two three है, तीन क्लॉव लहसुन के हैं और एक इंच अदरक है। हाफ़ टी स्पून मैंने इसमें डाली है काली मिर्चें और हाफ़ टी स्पून मैंने इसमें डाला है सॉल्ट। आप जो है ब्लैक पेपर जो है अपनी मर्ज़ी से इसकी क्वांटिटी ज़्यादा और कम भी कर सकते हैं। और बाकी हम इसमें ऐड कर लेंगे सोया सॉस। सोया सॉस मैं ले रही हूँ टू टेबल स्पून। सोया सॉस डालने के बाद हम डालेंगे इसमें पेपरिका पाउडर यानी कश्मीरी लाल मिर्च, वो भी मैंने हाफ़ टेबल स्पून डाली है। और मैंने इसमें डाले हैं मिक्स हर्ब, या आपके पास ओरिगानो है तो आप वो डालें। हाफ़ टी स्पून मैंने वो इसमें ऐड की है। अब हम इसको अच्छा सा जो है मिक्स चॉपर में ना बहुत फाइन सा कीमे को हम पीस लेंगे कि मोटा कीमा ना हो। आपका कीमा जितना अच्छा पिसा हुआ होगा आपकी जो नगेट्स हैं वो उतने ही अच्छे बनेंगे। खैर मैंने हाथ पे ऑयल लगा के इसको मैं एक दफ़ा जो है कटिंग बोर्ड पे रख के ना अच्छी तरह मिक्स कर लूँगी। अच्छा, मैंने ब्रेड क्रम घर में ही बनाए हैं, मेरे पास बाज़ार के नहीं थे, तो मैंने टू ब्रेड्स को जो है वो बारीक सा चॉपर में चला लिया है। एक अंडा लिया है। अब मैं आपको दो तरीके से नगेट्स बनाना सिखाऊंगी। एक तो ये आप इसी तरह हाथ से बनाएं और इस तरह इसको शेप दे लें। शेप देने के बाद जो है आप इसको अंडे में डिप करें और ब्रेड में डिप करें और साइड पे रख दें। अच्छा, ब्रेड की मैं एक बात यहाँ आपसे शेयर करना चाहूँगी कि ब्रेड जो है वो आपकी मीठी नहीं होनी चाहिए, आपने नमकीन ब्रेड लेनी है इसके लिए। अगर आपकी ब्रेड मीठी हुई ना तो आपकी सारी रेसिपी ख़राब हो जाएगी, आपकी रेसिपी का जो है ना वो क्या कहते हैं बेड़ा गर्क हो जाएगा सब। तो और ये एक तो हाथ से शेप दे के, और दूसरा ये बहुत इजी सा मेथड है। आप जो है जिस तरह रोटी को हम हाथ से टैप टैप करके थोड़ा बड़ा नहीं करते, आप जो है इसका सारा आमेज़ा जो है वो फैला लें और इसको ना हाथों से आप देख लें कि आपने इसको कितना पतला रखना है।
ये आप पे है। घर में चीज़ बनाने का यही फ़ायदा होता है कि आप अपनी मर्ज़ी से उसका जो है वो साइज़िंग कर सकते हैं। अच्छा, नाइफ़ में मैंने लगा लिया है ऑयल और इसको मैं कर लूँगी कटिंग। इसकी जो मैंने वो रखी है ना, क्या कहते हैं, चौड़ाई थोड़ी सी कम रखी है। जो Homemade जो मैंने हाथ से बनाए थे ना, उसको मैंने थोड़ा सा रखा था थिक, थोड़ा सा मोटा। मैं आपको दोनों तरह का ना दिखाऊंगी। एक हाथ से आपने अंडा लगाना है और फिर दूसरे हाथ से जो है आपने उस पर लगाना है ब्रेड क्रम। इस तरह आप बना के रख लें, या आप मज़े से फ्रीज़ भी कर सकते हैं। अच्छा, ऑयल आपने जो है बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, नीम से थोड़ा सा ज़्यादा जो गर्म ऑयल होता है, एक तो फुल फ्लेम पे हम गर्म करते हैं, खोलता हुआ तेल वो नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा कम गर्म तेल होना चाहिए जो मीडियम फ्लेम पे आप करें। और इसको डालने के बाद जो है हम इसको लो फ्लेम पे पकाएंगे, क्योंकि है तो ये अंदर से चिकन ही, और आपको पता है कि गोश्त जो है वो गलने में टाइम रहता है, ठीक है। अब अब आपकी मर्ज़ी है कि आप इसको कितना ब्राउन कर लेते हैं, ठीक है। अगर आपने बिल्कुल बाज़ारी स्टाइल देना है तो आप इसको हल्का हल्का सा गोल्डन कर लें। अगर आप ज़्यादा क्रिस्पी पसंद करते हैं तो आप इसको थोड़ा सा, जिस तरह मैंने इसको थोड़ा सा डार्क कलर दिया है, आप वो दे सकते हैं। और इसका जो कुक टाइम है ना वो फाइव टू सेवन मिनट है। थ्री टू फोर मिनट आपने एक साइड से कुक करने हैं, थ्री टू फोर मिनट आपने दूसरे साइड से कुक करने हैं और आपके Homemade ज़बरदस्त से नगेट्स तैयार हो जाते हैं। और मैं ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बने थे। अब मैं आपको इसको काट के दिखाती हूँ, आप अंदर से देखें इसको, माशाल्लाह कितने ज़बरदस्त और सॉफ्ट थे। वो नहीं थे कि थोड़ा सा अकड़ापन हो, थोड़ा से ड्राई हो, बिल्कुल भी नहीं, बहुत मॉइस्ट से थे और बहुत ज़बरदस्त से ये नगेट्स तैयार हुए थे। आपने इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना है। Thank.